प्राचीन विश्व में जो एंशियंट वर्ल्ड है, उसमें विभिन्न धार्मिक पंथों की क्या स्थिति रही थी तथा राज्य से उनका किस प्रकार का जुड़ाव रहा था। अगर हम प्राचीन धार्मिक अगर हम प्राचीन धार्मिक पंथों के इतिहास पर प्रकाश डालते हैं तो पाते हैं कि प्राचीन विश्व में कुछ महत्वपूर्ण धार्मिक पंथों का विकास हुआ। इनमें कुछ धार्मिक पंथ ऐसे थे जो विश्व धर्म के रूप में स्थापित हुए। ईरानी साम्राज्य ने जोरिड जो डोरियस प्रथम के समय से ही, ईरानी साम्राज्य ने डोरियस प्रथम के समय से ही जरथुष्ट्र धर्म को अपनाया था। ईरानी साम्राज्य ने डोरियस प्रथम के समय से ही जरथुष्ट्र धर्म को अपनाया था। तो जरथुष्ट्र धर्म अपनाया गया था ईरान में, जिसको जरथुष्ट्र धर्म को अपनाने वाले लोगों को पारसी कहा जाता है। फिर भी उसने अन्य पंथों के साथ धार्मिक सद्भाव की नीति अपनाई थी। जोरोस्ट्रियन धर्म जरथुष्ट्र के द्वारा चलाया गया था। इसके अंतर्गत अहुर मज़दा की उपासना की जाती थी। अहुर मज़दा की उपासना की जाती थी जरथुष्ट्र धर्म में। ऐसी मान्यता थी कि यह संसार दो विरोधी शक्तियों से संचालित होती है। एक तरफ अच्छाई एवं प्रकाश की शक्ति है तो दूसरी तरफ बुराई एवं अंधकार की। अग्नि की पूजा इस धर्म का महत्वपूर्ण उपकरण था। फिर अगला धर्म है जुडाइज्म तथा ईसाई धर्म, क्रिश्चियनिटी। पश्चिम एशिया के फिलिस्तीनी तथा इजराइल के क्षेत्र में विकसित हुए थे। तो जुडाइज्म यानी कि यहूदी धर्म और क्रिश्चियनिटी, ये दोनों पश्चिम एशिया में एक देश है फिलिस्तीन, फिलिस्तीन इजराइल, तो उस क्षेत्र में विकसित हुए थे। जुडाइज्म के उद्भव की कहानी बुक ऑफ जेनेसिस में अंकित है। यह बुक बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट का भाग है, है ना। जुडाइज्म के उद्भव यानी जुडाइज्म धर्म कैसे कैसे पैदा हुआ, क्रिश्चियनिटी कैसे कैसे पैदा हुई, तो इसके उद्भव की कहानी बुक ऑफ जेनेसिस में अंकित है। और बुक, ये जो बुक है बुक ऑफ जेनेसिस, वो बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट का भाग है। तो बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट के बुक ऑफ जेनेसिस में जुडाइज्म के उद्भव के बारे में बताया गया है। फिर से, बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट के बुक ऑफ जेनेसिस के भाग में बताया गया है कि जुडाइज्म धर्म का उद्भव कैसे कैसे हुआ था। इस पंथ का उद्भव तब हुआ था जब अब्राहम के अंतर्गत एक जनजातीय समूह का प्रवास माइग्रेशन हो रहा था। यह प्रवास मेसोपोटामिया से सीरिया फिलिस्तीनी क्षेत्र की ओर हुआ था। उन्हें इज़राइलाइट्स इज़राइलाइट्स कहा गया। वे एकमात्र ईश्वर में विश्वास करते थे तथा तथा उन्हें याहवे कहा जाता था, यानी कि जो यहूदी धर्म है उसके ईश्वर को याहवे कहा जाता था। आठवीं सदी ईसा पूर्व तक पश्चिम एशिया एक एकेश्वरवादी पंथ के रूप में स्थापित हो चुका था। तोराह उनका धार्मिक ग्रंथ था। तोराह जो है यहूदियों का धार्मिक जो उनके ईश्वर हैं उनको कहा जाता है याहवे। यहूदी एकेश्वरवादी धर्म है जुडाइज्म, जो कि इज़राइल और फ़िलिस्तीनी क्षेत्र में पैदा हुआ था। जुडाइज्म के उद्भव की कहानी बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट के बुक ऑफ जेनेसिस में बताया गया है। और यहूदियों का जो धार्मिक ग्रंथ है वह है तोराह। आगे तिरसठ ईसा पूर्व में रोमन शासक पॉपे, आगे तिरसठ ईसा पूर्व में रोमन शासक पॉपे ने सीरिया एवं फिलिस्तीनी क्षेत्र को जीत लिया। यद्यपि रोमनों ने औपचारिक रूप में इज़राइलाइट्स को धार्मिक स्वतंत्रता दी थी, किंतु व्यवहार में इसका उल्लंघन होता था। उन्हें रोमनों के द्वारा इसलिए दबाया जाता था क्योंकि वे रोमनों के देवता को नहीं मानते थे। इस कारण बहुत से यहूदी रोमन क्षेत्र को छोड़कर चले गए। फिर कुछ यहूदियों को यह विश्वास हो चला था कि एक मसीहा प्रकट होंगे जो उन्हें रोमन लोगों के उत्पीड़न से मुक्त करेंगे। आगे कुछ यहूदियों ने ईसा मसीह को भी इसी तरह से एक मसीहा के रूप में देखा था। ईसा मसीह चारवीं मतलब चार ईसा पूर्व से उनतीस ईसा पूर्व, यानी कि ये जिए थे तैंतीस साल। ईसा मसीह जो है तैंतीस साल की उम्र में इनका जो है स्वर्ग सिधार गए थे। तो ईसा मसीह चार ईसा पूर्व से उनतीस ईसा ईस्वी तक यरूशलेम के निकट बैथलहम में एक साधारण परिवार में पैदा हुए थे। जनश्रुति के अनुसार तीस वर्ष तक वे अपने शहर में रहे, फिर चालीस दिन के लिए वे फिलिस्तीनी क्षेत्र में मरुस्थल में रहे। वहीं उन्हें ईश्वर का संदेश मिला था। इसे उन्होंने प्रचारित करना आरंभ किया। वस्तुतः ईसा मसीह जुडाइज्म से असंतुष्ट थे, क्योंकि वह उनके विचार में लोगों को आत्मिक शांति देने के बजाय कर्मकांड में उलझा रहा था। अतः यहूदी संत ईसा मसीह के विचार को खतरनाक मानने लगे, जबकि कुछ जनसामान्य यहूदी ईसा मसीह को मुक्तिदाता के रूप में देखने लगे थे। दूसरी तरफ रोमन शासक भी उन्हें खतरा मानने लगे थे।
उनके विचार में वे जन सामान्य के साथ मिलकर विद्रोह खड़ा कर सकते थे। अतः कुछ यहूदी नेता ईसा मसीह को बंदी बनाकर रोमनों को सुपुर्द कर दिया। फिर जुडिया के रोमन गवर्नर पोंटियस पिलेट ने उन्हें शूली पर चढ़ा दिया। यह बात तीस ईस्वी की है। उनकी मृत्यु के समय उनके धर्म को एक अलग पंथ नहीं माना गया था। आगे उनके अनुयायियों में यह मान्यता घर कर गई कि अपनी मृत्यु के तीसरे दिन वे अपने कब्र से निकलकर बाहर आ गए। फिर उन्हें एक दैविक मुक्तिदाता के रूप में देखा जाने लगा, जो लोगों को पीड़ा से मुक्त करने एवं स्वर्ग का रास्ता दिखाने आए थे। इसी क्रम में ईसाई पंथ का उद्भव हुआ। ईसाई संत के द्वारा एकेश्वरवाद का प्रचार किया जा रहा था तथा मूर्ति पूजा का विरोध किया जा रहा था, जबकि रोमन लोगों में शासकों की शासकों की मूर्ति की पूजा होती थी। साथ ही रोमन शासक ईसाई संतों की जन सामान्य के बीच लोकप्रियता से भी भयभीत थे। यहाँ अगर हम ईसाई धर्म के प्रति रोमन शासकों की नीति की तुलना मौर्य शासक सम्राट अशोक की नीति से करते हैं, या यहाँ अगर हम ईसाई धर्म के प्रति रोमन शासकों की नीति की तुलना मौर्य शासक सम्राट अशोक की नीति से करते हैं तो अंतर स्पष्ट हो जाता है। अशोक महान ने एक लोकप्रिय धर्म बौद्ध धर्म के अंतर्गत छिपी जन चेतना की शक्ति को समझा तथा उसे महत्व देकर उसे अपने साम्राज्य को जोड़ने वाली संयोजक शक्ति के रूप में इस्तेमाल करने का निर्णय लिया। वस्तुतः चौथी सदी के अंत में कॉन्स्टेंटाइन के आदेश के पश्चात ईसाई धर्म रोमन साम्राज्य के महत्वपूर्ण पंथ के रूप में स्थापित हुआ। कॉन्स्टेंटाइन ने स्वयं भी ईसाई धर्म ग्रहण कर लिया। आगे तीन सौ बानबे ईस्वी में थियोडोसियान प्रथम नामक शासक ने ईसाई धर्म को राजधर्म घोषित कर दिया। इधर ईसा मसीह के विचार एवं कार्यों को अंकित कर प्रथम सदी के अंत तक न्यू टेस्टामेंट अस्तित्व में आ गया। एक था ओल्ड टेस्टामेंट, एक है New Testament. Old Testament Bible के ओल्ड टेस्टामेंट के बुक ऑफ जेनेसिस में बताया गया है जुडाइज्म का उद्भव, यहूदी धर्म का जन्म हुआ था इजराइल फ़िलिस्तीनी क्षेत्र में। उनके ईश्वर को कहा जाता है याहवे। यहूदी एकेश्वरवादी धर्म है। उनके धार्मिक ग्रंथ को कहा जाता है तोराह।
पूर्वी यूरोप एवं पश्चिम एशिया, पूर्वी यूरोप एवं पश्चिम एशिया की तरह भारत एवं चीन में भी नवीन धार्मिक पंथों का प्रादुर्भाव हुआ। इन धार्मिक पंथों का संबंध तात्कालिक आर्थिक सामाजिक परिवर्तनों से था। भारत में ब्राह्मण पंथों को बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म के माध्यम से सशक्त चुनौती मिली थी। इनमें बौद्ध धर्म भी ईसाई धर्म तथा इस्लाम मध्य युग की तरह एक विश्व धर्म बन गया। बौद्ध धर्म की प्रगति का एक कारण शासकों के द्वारा इसे संरक्षण दिया जाना रहा था, किंतु इससे भी महत्वपूर्ण कारण था इसके द्वारा कुछ ऐसे मुद्दों का उठाना जो देशातीत एवं कालातीत थे, यतः यथा दुख, बीमारी, बुढ़ापा, मृत्यु आदि। चीन में कन्फ्यूशियसवाद का उद्भव हुआ। कन्फ्यूशियसवाद महज एक धार्मिक पंथ नहीं था, अपितु यह एक दृष्टिकोण भी था जिसने एक लंबे काल तक चीन में धर्म एवं समाज को प्रभावित किया। कन्फ्यूशियसवाद एक आध्यात्मिक गुरु कन्फ्यूशियस की शिक्षा पर, जो छठी सदी ईसा पूर्व में आया था, आधारित था। चूँकि वह काल एक राजनीतिक चूँकि वह काल एक राजनीतिक तथा सामाजिक संस्थाओं के विघटन का काल था, इसलिए कन्फ्यूशियस का मुख्य बल समाज को अराजकता से बचाने तथा व्यवस्था एवं नैतिक मूल्यों को पुनर्स्थापित करने पर रहा। उसका मानना था कि समाज में व्यवस्था स्थापित होगी एवं इसका उत्थान होगा अगर नैतिक रूप से सुदृढ़ लोगों का समूह शासन करने के लिए आगे आए। अगर उच्च नैतिक स्तर वाले लोग समाज पर प्रभाव रखेंगे तो सद्गुणों का विकास होगा। कन्फ्यूशियस ने उदारता, बंधुता, वफादारी, सच्चाई आदि गुणों पर बल दिया। आगे हान वंश 203 बीसी से 220 एडी के काल में कन्फ्यूशियसवाद बहुत प्रभावी हो गया। फिर कन्फ्यूशियसवाद ने चीन के लोगों के दृष्टिकोण एवं व्यवहार तथा महत्वपूर्ण संस्थाओं पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ा। प्रथम, इसने चीनी लोगों में सक्रियता को प्रोत्साहन दिया तथा सांसारिक जीवन से पलायनवाद तथा इच्छाओं को दबाने जैसी प्रवृत्ति को नकार दिया। दूसरे, इसने शिक्षा एवं सार्वजनिक सेवा पर विशेष बल दिया तथा शिक्षित एवं प्रबुद्ध नौकरशाही का अवधारणा को स्थापित किया। तीसरे, इसने सामाजिक संबंधों में स्तर भेद पर बल दिया तथा सत्ता के प्रति समर्पण एवं वफादारी की मांग की। चीनी चेतना पर कन्फ्यूशियसवाद ने गहरा प्रभाव छोड़ा, इतना कि साम्यवादी सरकार की स्थापना के बाद भी यह कन्फ्यूशियसवाद चीनी लोगों की चेतना पर प्रभावी रहा। इसलिए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का नज़रिया विश्व के अन्य क्षेत्रों की कम्युनिस्ट पार्टी से अलग रहा तथा चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने वैश्विक संदर्भ में न सोचकर राष्ट्रीय संदर्भ में सोचा। फिर आर्थिक उदारीकरण के युग में भी, जिसे चीनी सहमति चाइनीज़ कंसेंसस का नाम दिया जाता है, तथा जो चीनी लोगों को राजनीतिक स्वतंत्रता के बिना आर्थिक खुशहाली का आश्वासन देता है, चीन इसलिए सफल रहा क्योंकि वफादारी, समर्पण एवं अनुशासन चीनी चेतना में निहित थी।